ऑप्शनल का चूज़ करने का तीन या चार क्राइटेरिया होता है। जैसे मैंने बोला यहाँ पे syllabus, previous year question paper, interest and trend. आप पहले तो सिलेबस की जो, अ, कहीं भी एक, अ, जैसे ये बुक आती है केबीसी पे, केबीसी नैनो की एक बुक है कि सिलेबस की जो पूरी लिस्ट बनाई हुई है और उसमें सारे सब्जेक्ट्स का सिलेबस दिया हुआ है, जितने भी ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं। तो वो एक बुक ले लो, बहुत छोटी सी बुक है, पतली सी, उसमें स्क्रॉल करो सारा, जो भी आपको लगता है कि ये सब्जेक्ट तो मैं ले ही नहीं सकता। जैसे बहुत सारे सब्जेक्ट ऐसे होंगे, मेडिकल साइंस है, जूलॉजी है, कई लोगों को होता है कि एंथ्रोपोलॉजी नहीं लेना, मैथमेटिक्स नहीं लेना, chemical engineering, civil engineering, mechanical engineering, ये सब नहीं लेना। तो जब पूरा आप बुक पढ़ोगे, उसका जितने सिलेबस की लिस्ट देखोगे आप, अ, ऑप्शनल सब्जेक्ट की लिस्ट देखोगे, तो आपको लगेगा कि छः या सात सब्जेक्ट्स हैं जिसमें से मुझे कोई एक लेना है। तो उन छः या सात सब्जेक्ट्स को एक जगह लिख लो। मैंने इसमें दो, दो तीन दिन बहुत, अ, वेस्ट किए थे अपने ऑप्शनल डिसाइड करने में, लेकिन एक बार जब मैंने डिसाइड कर लिया तो उसके बाद मैंने कभी उसको चेंज नहीं किया। मेरे पास था हिस्ट्री, पबएड, पॉलिटिकल साइंस और फिलोसॉफी, सोशियोलॉजी और एंथ्रोपोलॉजी में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट था मुझे, और commerce and management, commerce and accountancy actually management का था, लेकिन मैनेजमेंट का मैंने सिलेबस देखा तो मुझे लगा कि यार इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट करना पड़ेगा, तो मैंने इसलिए उसको मना कर दिया। तो ये बेसिकली ये थे। मैंने हिस्ट्री का देखा, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि जो लोग हिस्ट्री ले रहे हैं उनके लिए गलत है, मैं ये मेरे टाइम की रिक्वायरमेंट थी कि मैं उतना टाइम नहीं दे सकता, दे सकता था। हो सकता है आपने जीएस प्रिपेयर कर लिया हो तो आप टाइम दे सकते हो, मैं हिस्ट्री को उतना टाइम दे नहीं सकता था क्योंकि, अ, अ, ancient history is there, medieval history is there, modern history is there, after that world history is there. और जब मैंने क्वेश्चन देखा तो मैप पे अलग से वर्क करना पड़ेगा, तो मैंने सोचा ठीक है हिस्ट्री छोड़ सकते हैं, जबकि मुझे बहुत इंटरेस्ट था हिस्ट्री में, मैंने कॉलेज में भी काफ़ी हिस्ट्री के अलग-अलग बुक्स पढ़ी हुई हैं, लेकिन फिर भी मुझे लगा कि मार्क्स में उतना स्कोर नहीं कर पाऊंगा। तो उसके बाद पबएड था, पबएड एक बहुत एवरग्रीन सब्जेक्ट रहा है शुरू से ही, और जब मैंने, जब मैं स्कूल डेज में या कॉलेज डेज में था तो ऑप्शनल में मैं खाली पबएड ही सुनता था कि ऑप्शनल पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन होता है। मुझे बाद में मालूम चला कि there are more than thirty subjects. तो पबएड मैंने इसलिए सोचा कि इसमें इसका ट्रेंड अच्छा नहीं था, तो ट्रेंड और इंटरेस्ट भी मुझे उतना नहीं आ रहा था टॉपिक को देख के, तो उसके कारण मैंने पबएड मना किया। फिर पॉलिटिकल साइंस का भी सिलेबस बहुत बड़ा था, वास्ट था, उसको कवर करने में at least four to five months we take, तो इसलिए उसको मना किया। फिलोसॉफी में भी ट्रेंड अच्छा नहीं था। सोशियोलॉजी का मैंने देखा तो जनरल टॉपिक्स थे, कास्ट है, ट्राइब है, वुमेन एम्पावरमेंट है, लिटरेसी है, एजुकेशन है, फैमिली है, तो मुझे लगा कि हाँ सोशियोलॉजी थोड़ा जनरल है। बाकी कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी में मेरा अकाउंट्स थोड़ा वीक है क्योंकि मेरा इलेवन ट्वेल्थ में पीसीएम था और ग्रेजुएशन में मेरा बीकॉम ऑनर्स था, तो मुझे लगा कि यार अकाउंट्स में बेसिक्स हो सकता है उतना अच्छा ना हो तो मार्क्स मुझे अच्छ-, अच्छे नहीं आए। और एंथ्रोपोलॉजी का बहुत सारा सब्जेक्ट, अ, मैटर जो है वो सोशियोलॉजी से ओवरलैप करता है। तो इन सारे फैक्टर्स को देखते हुए सिलेबस और प्रीवियस ईयर पेपर में देखता रहता था। जैसे अगर मुझे पबएड देखना है तो मैं उसके प्रीवियस ईयर पेपर को देखूंगा, सिलेबस को देखूंगा, और जब मुझे लगेगा कि यार नहीं यार अगर इसमें जनरल आंसर भी मैं नहीं लिख सकता तो उस सब्जेक्ट को मैं काट दूंगा। तो ऐसे ही आप दो या तीन दिन दो अगर जिसने डिसाइड नहीं किया है, और अगर डिसाइड कर लिया तो कोई बात नहीं। आप में से कितने लोगों ने ऑप्शनल डिसाइड कर लिया है अपना?
ऑलमोस्ट एवरीवन। तो ये बताने का मतलब कोई वो नहीं है, फिर भी आप इसको देखना जरूर एक बार, अगर आपको लगता है आज भी जाके देखो आप, आपने जो ऑप्शनल डिसाइड किया है उसके सिलेबस प्रीवियस ईयर पेपर्स को देखो, ट्रेंड आप छोड़ भी सकते हो अगर आपने डिसाइड कर लिया है तो, क्योंकि जरूरी नहीं है कि अगर कोई स्कोर नहीं कर रहा है तो आप स्कोर नहीं कर पाओगे। लेकिन इंटरेस्ट देखो अपना कि कई कई बार ये होता है कि आपको, मुझे मतलब ये कंफर्म तो नहीं था कि मैं फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर कर लूँगा, मैं पूरी अपनी जान लगा रहा था कि हाँ करना है मेरे को फर्स्ट अटेम्प्ट में, लेकिन जरूरी नहीं था कि मैं फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर कर लेता, हो सकता है चार या पाँच अटेम्प्ट लग जाते। तो जब चार या पाँच अटेम्प्ट लगेंगे तब आपको वो ऑप्शनल सब्जेक्ट चार साल तक आप पढ़ सकते हो क्या? जैसे सोशियोलॉजी है तो सोशियोलॉजी का अगर मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर नहीं होता तो मुझे तीन या चार साल पढ़ना पड़ता। लेकिन आप भी यही देखो कि अगर आपने कोई ऑप्शनल लिया है तो आप पढ़ सकते हो क्या तीन चार साल उसको? अगर मतलब मैं तो चाहूँगा कि सबका हो जाए इसी बार, अगर नहीं होता है तो आप पढ़ सकते हो क्या उसको चार या पाँच साल? अगर चार या पाँच साल नहीं पढ़ सकते तो एक साल के लिए मत लो उस सब्जेक्ट को, मतलब ऐसा लोगो कि लॉन्ग टर्म में आपका कुछ यूज हो उसका। तो ऐसे आप ऑप्शनल डिसाइड कर सकते हो। मेरा ऑप्शनल सोशियोलॉजी था, मैंने विकास रंजन सर के यहाँ कोचिंग की थी। मैं प्रीलिम्स के प्रीलिम्स था शायद I think third of June को, इस बार शायद सेकंड ऑफ जून को था। तो मैं थर्ड ऑफ जून को मैं एग्जाम जब देके जब आया तो मैंने देखा कि हाँ I am clearing prelims, but अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि मैंने ऑप्शनल पढ़ा ही नहीं है। तो फिर मैंने कोचिंग ढूंढना शुरू की, मैं गया सर के पास, तो सर ने बोला कि प्रिपेयर तो हो जाएगा चार महीने में, लेकिन तुमको थोड़ा ज़्यादा एफर्ट्स देने पड़ेंगे क्योंकि प्रीलिम्स के बाद प्रिपेयर करने में बहुत मुश्किल होती है। तो मैं, मैंने बोला कि कैसे कर सकते हैं, तो सर ने बोला क्लास में बैठो, अगर क्लास से हो जाए तो। मैंने fifteen to twenty lectures I took, but उसके बाद मुझे लगा कि अगर इसी स्पीड से चले तो सितंबर तक कोर्स कंप्लीट होगा, और सितंबर में ही मेरी मेंस की एग्जाम थी, तो मैं ना फिर रिवाइज कर पाऊंगा, ना टेस्ट सॉल्व कर पाऊंगा, ना अपना इंप्रूवमेंट कर पाऊंगा उस आंसर राइटिंग स्किल्स में सोशियोलॉजी की। तो सर से मैंने उनके ऑनलाइन वीडियोस ले लिए, बेसिकली जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स होते हैं प्रीवियस सेशंस के वही सेम ही होते हैं। तो मैंने बोला कि सर रिकॉर्डेड लेक्चर्स दे दो मुझे, तो रिकॉर्डेड लेक्चर्स ले लिए और एक एक दिन में दो दो तीन तीन वीडियोस देख के, मतलब एक एक दिन में दो दो तीन तीन क्लासेस देख के, कभी कई बार वीडियो की स्पीड बढ़ा दी मैंने, टू की स्पीड पे देख रहा हूँ मैं, या फिर टू पॉइंट फाइव की स्पीड पे देख रहा हूँ और साथ में नोट्स बना रहा हूँ। तो उसमें मैंने fifty five to sixty days में मैंने ऑप्शनल कंप्लीट किया अपना। उसके बाद टेन डेज में मैंने रिवीजन किया और फिर सर की टेस्ट सीरीज सॉल्व की। तो उसमें शुरू शुरू में कम मार्क्स आए, लेकिन ग्रेजुअली इंप्रूव हुआ और कई टेस्ट में उनके यहाँ हाईएस्ट स्कोर भी था मेरा। तो वहाँ से मेरा कॉन्फिडेंस आ गया मुझे कि हाँ अगर यहाँ टेस्ट सीरीज में अच्छा स्कोर हो रहा है तो वहाँ भी मुझे स्कोर अच्छा होगा। तो ऑप्शनल का आप देख सकते हो, ऑप्शनल का तीन बेसिकली टाइम होता है जब आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो ऑप्शनल की। पहला जून, बेसिकली मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि सब जून से ही प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं, जब वो ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हैं अपना, या फिर जब जून में कोचिंग ज्वाइन करते हैं बैच। एक जून होता है, दूसरा सितंबर और अक्टूबर जब सेकंड बैच स्टार्ट होती है किसी भी कोचिंग की, और तीसरी होती है आफ्टर प्रीलिम्स। तो मैंने ये किया, लेकिन मुझे लगता है कि ये वाला टाइम सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है। अगर आपने जून में नहीं किया तो आप नो डाउट सितंबर अक्टूबर में कर सकते हो, लेकिन ये टाइम मुझे सबसे सही लगता है क्योंकि जून से सितंबर में आपका ऑप्शनल कवर हो जाएगा। इसके साथ में आपको जीएस भी पढ़ाई पढ़ते रहना है, ऐसा नहीं कि बस इसमें आप केवल ऑप्शनल ही कवर करोगे।
इसमें जब आप सितंबर तक आपका ऑप्शनल कवर हो जाएगा, उसके बाद you will have enough time to revise the things for optional as well as general studies. लेकिन अगर आप सितंबर से कोई बैच ज्वाइन करते हो या अक्टूबर से, तो वो क्लासेस चलेगी फेब्रवरी तक, और फेब के बाद आपको इसका रिवाइज करने का टाइम नहीं मिलेगा क्योंकि फिर प्रीलिम्स आ जाएगी, और प्रीलिम्स के लिए at least two to three months you have to devote बस प्रीलिम्स के लिए, कि दो महीने अगर आप बस प्रीलिम्स को दो, उसके टेस्ट सॉल्व करो, अपना जो भी बेसिक स्टफ है जो आपने पढ़ा है या फिर जो भी नोट्स बनाया है उसको रिवाइज करो, तो दो महीने आपको एटलीस्ट देने पड़ते हैं। तो उसमें आप इसको रिवीजन को टाइम नहीं दे पाओगे और आपने जो भी सितंबर अक्टूबर से लेकर फरवरी तक पढ़ा है वो आप रिवाइज भी नहीं कर पाओगे और वो एक तरह से वेस्ट चले जाएगा, क्योंकि प्रीलिम्स के बाद जब उठाओगे तो लगेगा कि फिर से मैं पहली बार पढ़ रहा हूँ इसको, क्योंकि मुझे मालूम है जो भी कोचिंग करते हैं उसको वो साथ साथ में रिवाइज नहीं कर पाते। आज जो क्लास में हुआ वो रिवाइज कर लेंगे, लेकिन जो पिछली क्लासेस में हुआ है वो रिवाइज करने का टाइम नहीं मिलता। तो ये वाला टाइम में आपको मिल जाएगा क्योंकि सितंबर के बाद आपकी बैच खत्म होगी, अक्टूबर नवंबर तक आप, आप एक रिवीजन कर लो, दिसंबर या जनवरी तक एक, एक आध दो मतलब at least five to ten test भी आप लिख सकते हो, और फिर उसके बाद पूरा टाइम आप प्रीलिम्स को दे सकते हो। लेकिन यहाँ आप नहीं कर सकते, और यहाँ तो बहुत ही रिस्क है, यहाँ तो कब करोगे कब नहीं, मतलब वो तो पता नहीं कैसे हो गया मेरा, तो मैं बोल सकता हूँ, लेकिन मैं एडवाइस नहीं करूँगा कि ये रिस्क आप मत लेना, प्रीलिम्स के पहले आप कर सकते हो इसको।